हाय एवरीवन, नमस्कार। मैं हरबीर सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल स्टडी 24 Official में। तो आज की इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, एक ऐसे फैक्ट पे हम बात करेंगे जो आपको सोचने पे मजबूर कर देगा। तो आज हम बात करेंगे कि क्या जो शेर होता है वो पेड़ पे चढ़ सकता है। अब आप कहेंगे कि सर कैसी बात कर रहे हैं, हमने तो किताबों में यही पढ़ा है कि शेर तो पेड़ पे नहीं चढ़ सकता और हमें बताया गया है कि अगर आपको शेर दिखे तो आप पेड़ पे चढ़ जाओ और बच जाओ। नहीं, ऐसा नहीं है। आज की इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो आपको बिल्कुल हैरत में डाल देगा कि जो शेर होता है वो पेड़ पे चढ़ सकता है या नहीं चढ़ सकता, चढ़ सकता है तो कैसे चढ़ सकता है। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे। तो हाल ही में काफ़ी वीडियोस जो सोशल मीडिया पे वायरल हो रही थी, जिसमें हमने देखा कि जो शेर होता है, हालांकि जो चीता या तेंदुआ होते हैं वो तो पेड़ पे अक्सर चढ़ते हुए आप लोगों ने देखे होंगे, लेकिन जो शेर होता है, जिसे हम सिंपल शब्दों में बब्बर शेर बोलते हैं, तो जो दाढ़ी वाला शेर होता है वो भी हमने जो वीडियोस वायरल हुई थी उनमें हमने पेड़ पे चढ़ते हुए देखा था। इसके बाद हमारी टीम ने रिसर्च स्टार्ट की, छानबीन स्टार्ट की और जो काफ़ी डिस्कवरी वाले चैनल्स हैं, न्यूज़ चैनल्स हैं, क्योंकि हो सकता है कि सोशल मीडिया पे चीज़ें ख़राब हों, वैसे ही झूठ फैलाया गया हो, लेकिन जब हमने डिस्कवरी चैनल्स पे देखा, इसके बाद जो न्यूज़ चैनल्स हैं वहाँ पे देखा और जो बड़े-बड़े आर्टिकल्स छपते हैं वहाँ पे देखा, तो हमें पता चला कि जो शेर होता है वो भी पेड़ पे चढ़ सकता है। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं क्लियर कर देता हूँ, लेकिन जो चीता चढ़ता है, तेंदुआ चढ़ता है, उतनी स्पीड से नहीं चढ़ सकता, लेकिन धीरे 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 कठिनाई से वो पेड़ पे चढ़ सकता है। हालांकि आप कह सकते हैं कि उसकी जो चढ़ने की स्पीड है वो थोड़ी कम है, लेकिन हम ऐसा नहीं बोल सकते कि शेर पेड़ पे नहीं चढ़ सकता। अब इसमें क्या है भाई, समय के हिसाब से बदलाव हुआ हो, उन्होंने भी चीता या तेंदुआ को देख के चढ़ने के ट्राई किया हो, ऐसा भी हो सकता है। तो इसमें हमारी जो पड़ताल में ये साबित होता है कि जो शेर है वो भी पेड़ पे चढ़ सकता है और जो किताबों में बताया गया है उसमें कुछ बदलाव करने की शायद ज़रूरत होगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताएं। Thank you, जय हिंद।